Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, काफ़ी सारे स्टेट्स के second राउंड के शेड्यूल जारी हो चुके हैं। तो जिन जिन स्टेट्स के second राउंड के शेड्यूल जारी हो चुके हैं, मैं आपको यहाँ पर उसकी पूरी इंफॉर्मेशन बताऊंगा ताकि आपका कोई भी फॉर्म उसमें छूट ना सके, आप अप्लाई करने से रह ना सकें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एमसीसी का। आपको पता ही है ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी तक इसकी registration की लास्ट डेट है, चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है इसकी। तो आप समय से एमसीसी का अगर registration नहीं किया है तो registration कर दें और चॉइस फिलिंग नहीं की है तो चॉइस फिलिंग कर दें। अब बात करते हैं हरियाणा स्टेट की। तो हरियाणा स्टेट का second राउंड का शेड्यूल जारी हो चुका है। आपको पता ही है हरियाणा स्टेट में second राउंड में फिर से registration स्टार्ट होते हैं और उसकी जो डेट है वो लास्ट डेट 28 फरवरी 22 रखी गई है। इसके बाद में जो इसका रिजल्ट आ जाएगा, आ, seat अलॉटमेंट का जो रिजल्ट आएगा वो 8 और 9 मार्च 22 को आ जाएगा, यानी कि 8 मार्च को भी आ सकता है और 9 मार्च को भी आ सकता है। तो ये हरियाणा का कंप्लीट शेड्यूल है। इसको आप इसकी वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं और यहाँ पर भी मैं आपको साथ-साथ शो कर रहा हूँ, यहाँ पर भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम बिहार स्टेट की। तो बिहार स्टेट का जो पहले शेड्यूल था वो अभी रिवाइज्ड हो चुका है। इसमें second राउंड में फिर से registration नहीं होते हैं। जो first round में रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं, जो चॉइस फिलिंग उन्होंने ऑलरेडी कर रखी है, उन्हीं पर second राउंड का अलॉटमेंट होता है। तो इसकी जो रिवाइज्ड डेट है अभी second राउंड के अलॉटमेंट की पब्लिशिंग डेट है वो होगी six March twenty two. Six March twenty two को रिजल्ट आ जाएगा हरियाणा स्टेट का। इसके बाद में अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड कर सकते हैं सिक्स से लेके इलेवन मार्च ट्वेंटी टू तक। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सेवन से लेके इलेवन मार्च ट्वेंटी टू तक होगा। बाकी जो counseling का शेड्यूल है, जो रूल्स हैं वो एज it is रहेंगे, जो पहले के वीडियो में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब बात करते हैं हम पंजाब स्टेट की। तो पंजाब स्टेट में जो seat मैट्रिक्स है वो आ चुका है। आप कॉलेज वाइज वैकेंट seat देख सकते हैं कि कितनी सीटें इसमें वैकेंट हैं। इसके बाद में आप seat को सरेंडर कर सकते हैं 28 फरवरी 22 दोपहर 3 बजे तक। इसके बाद में जो seat अलॉटमेंट second राउंड के लिए प्रोसेसिंग होगा वो 9 मार्च 22 को होगा और रिजल्ट 11 मार्च 22 को आ जाएगा। जो रिपोर्टिंग की लास्ट डेट रहेगी वो 14 मार्च 22 रहेगी। तो ये पंजाब स्टेट का शेड्यूल है।
अब हम यहाँ पर बात करेंगे एमपी State की। तो एमपी State का जो second राउंड है वो स्टार्ट हो जाएगा। इसमें वैकेंसी डिस्प्ले हो जाएंगी second राउंड के लिए, वो फर्स्ट मार्च 22 को हो जाएंगी। मैं आपको यहाँ बता दूं कि एमपी में ही, एमपी में भी first round में ही registration होता है। first round के बेस पर ही इसमें second राउंड कंडक्ट करवाया जाता है। इसमें mop up राउंड में फ्रेश registration होता है। तो इसमें जो first round के अकॉर्डिंग ही इसमें जो जितने भी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं, उसके बाद में कितनी ज्वाइन किए हैं, उसके बाद जो वैकेंसी लिस्ट है वो आ जाएगी एक मार्च 22 को। इसके बाद इसमें फ्रेश चॉइस फिलिंग होती है second राउंड के लिए। second राउंड के लिए इसमें फ्रेश चॉइस फिलिंग होती है और वो फर्स्ट मार्च से लेके थर्ड मार्च 22 तक रहेगी इसमें। इसके बाद में second राउंड का जो अलॉटमेंट आएगा वो सेवंथ मार्च 22 को आ जाएगा। रिपोर्टिंग होगी 8 से फोर्टीन मार्च 22 तक इसमें रिपोर्टिंग होगी। इसमें mop up राउंड का शेड्यूल भी आ चुका है, वो भी आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं। और mop up राउंड का मैं ऑलरेडी इसका शेड्यूल बता चुका हूं प्रीवियस वीडियो में। अब बात करते हैं झारखंड State की। तो झारखंड State का भी second राउंड का शेड्यूल रिवाइज्ड हो चुका है। झारखंड State में ऑनलाइन application form जो कैंडिडेट बचे हुए हैं, जो कैंडिडेट registration करना चाहते हैं, वो 15 से लेके 17 तक ऑलरेडी registration कर चुके हैं। इसके बाद में इसमें जो second राउंड का seat अलॉटमेंट होगा वो फिफ्थ मार्च 22 से लेके 9 मार्च 22 तक होगा, यानी कि 5 मार्च को रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद में जो admission के लिए हम provisional seat allotment letter download करेंगे वो फिफ्थ मार्च से लेके नाइन्थ मार्च 22 तक कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा इसमें, वही डेट है 5 से 9 मार्च के बीच में। तो ये था। अब हम बात करते हैं आसाम State के शेड्यूल के बारे में। तो आसाम State का भी शेड्यूल रिवाइज्ड हो चुका है। आसाम State के शेड्यूल की बात करें तो इसमें 25 फरवरी 22 शाम 5 बजे तक इसके registration है। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग है, सॉरी ऑनलाइन चॉइस फिलिंग है 25 फरवरी 22 तक। और इसमें second राउंड का रिजल्ट कब पब्लिश होगा इसके बारे में अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है आसाम State की। तो इसके बारे में जैसे ही अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे कि इसका नेक्स्ट राउंड कब होना है। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे मणिपुर State की। तो मणिपुर में रिम्स इम्फाल है। इस कॉलेज में नॉर्थ ईस्ट कैंडिडेट जो सेवन स्टेट्स हैं उनके लिए seat रिजर्व है। ईडब्ल्यूएस की इलेवन seat है, नॉर्थ ईस्ट के लिए टेन seat है। इन टोटल ट्वेंटी वन सीट्स पर admission होना है। तो इसमें जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है, मेघालय है, मिजोरम है, नागालैंड है, सिक्किम है और त्रिपुरा है, तो इन कैंडिडेट के लिए टेन seat रिजर्व हैं। तो इनके registration स्टार्ट हो चुके हैं। इनके registration जो कैंडिडेट नॉर्थ ईस्ट से आते हैं वो इम्फाल की वेबसाइट पर registration कर सकते हैं, रिम्स इम्फाल पर। लास्ट डेट रहेगी 24 फरवरी 22 सुबह 10 बजे तक। तो अगर ये कैंडिडेट इफेक्टेड हैं, ये counseling के लिए एलिजिबल हैं, तो registration कर सकते हैं, ऑनलाइन registration. अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। तो हिमाचल प्रदेश का भी second राउंड का रिवाइज्ड शेड्यूल आ चुका है। इसमें जो वैकेंसी अपलोड की जाएंगी वो 28 फरवरी 22 को की जाएंगी। इसमें चॉइस फिलिंग होगा फर्स्ट मार्च 22 तक रहेगा, इसमें शाम पाँच बजे तक रहेगा। और जो second राउंड के लिए रिजल्ट डिक्लेयर होगा वो फोर्थ मार्च 22 को हो जाएगा। इसके बाद में फाइनल जो second राउंड counseling का जो रिजल्ट आएगा, सॉरी फाइनल रिजल्ट आएगा, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी फोर को और फाइनल रिजल्ट आएगा सेवन्थ मार्च 22 को। और admission की जो प्रक्रिया रहेगी वो लास्ट डेट रहेगी इलेवेंथ मार्च 22। तो ये है हिमाचल State का। अब बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का भी शेड्यूल जारी हो चुका है। इसमें भी second राउंड में registration होते हैं। तो इसकी जो registration की और fees डिपॉजिट की लास्ट डेट है वो 25 फरवरी 22 रखी गई है इसमें। और इसका जो डाटा प्रोसेसिंग का डेट है फर्स्ट मार्च 22 है और रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा second राउंड का second मार्च 22 को शाम आठ बजे के बाद में। लास्ट डेट ज्वाइनिंग की रहेगी सेवन्थ मार्च 22। इसके बाद में हम बात करते हैं उड़ीसा State की। तो इसमें वैकेंसी लिस्ट आ चुकी है उड़ीसा State की और इसमें जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी वो 26 मार्च 22 को होगी। इसके registration की लास्ट डेट 22 रखी गई है, इसमें सॉरी 21 रखी गई है। इसके बाद में चॉइस फिलिंग और लॉकिंग होगा फर्स्ट से लेके second मार्च 22 तक। इसमें अलॉटमेंट होगा फिफ्थ मार्च 22 को। रिपोर्टिंग की लास्ट डेट रहेगी 11 मार्च 22। तो ये इस प्रकार का शेड्यूल रहेगा उड़ीसा State का।
तो ये जिन जिन स्टेट्स के second राउंड के शेड्यूल जारी हो चुके हैं वो मैंने आपको बता दिया है। फिर भी आप कंसर्न्ड State की वेबसाइट पर जाकर के चेक करते रहें, लगातार अपडेट चेक करते रहें। जैसे भी मेरे को अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।